T800 Ultra Smart Watch के उपर अपनी SIM Card को कैसे लगाए कैसे insert करें तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि कैसे आप लोग अपने T800 Ultra Smart Watch के उपर अपनी SIM Card को कैसे लगा सकते हो कैसे insert कर सकते हो तो अगर आप लोगों के पास भी T800 Ultra Smart Watch है और आप लोग भी इसके अंदर कोई भी टाइप की SIM लगाना चाहते हो चाहिए वो 3G हो 4G है तो आप कैसे इसके अंदर लगा सकते हो कैसे इसमें insert कर सकते हो तो आज की वीडियो में मैं आपको फुल जानकानी देने वाला हूँ तो चलिए कि इस वीडियो को start कर लेते हैं और आपको बताती है कि कैसे आपको अपनी SIM Card को अपने T800 Ultra Smart Watch में लगाना है आप लोगों को T800 Ultra Smart Watch के ऊपर अपनी SIM Card को कैसे insert करना है कैसे लगाना है कैसे set करना होगा तो इसके लिए देको सबसे पहले अगर आपके पास कोईसा भी SIM Card हो इस टाइप को होना चाहिए यहाँ पर देख सकते हो जैसे कि आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर रिडी है अब हम देखते है कि इसमें जो हमें option कहा पर मिलता है तो सबसे बहले हमें अपनी T800 Ultra Smart Watch को ले ले लेना है अब यहाँ पर हमारी जो पिन होती है उसको भी हम ले लेते हैं अब यहाँ पर सबसे पहले देखो अगर आप लोग यहाँ पर साइड में बटन देखते हो यह power on off का होता है बट कुछ लोग यहाँ पर सोडनी की कोशिस करते है बट यह बटन जो है बाहर नहीं आता है यहाँ पर इसका speaker होता है यह बटन होता है तो आप यहाँ बिल्कुल भी कोई भी गल्ती मत करना कभी आपके smartwatch देमेज हो यह इंदर से और यहाँ पर आपको कोई इधर की side option नह बाहर नहीं आ रही है सारे के सारे option बिल्कुल यहाँ पर यह ऐसे ही है ठीक है यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर भी मैंने SIM card लगाने की कोशिश करी यहाँ पर भी कोई भी option नहीं होता है यहाँ पर SIM card लगाने का इसमें option बिल्कुल भी नहीं मिलता है आपको T800 Ultra smartwatch के उप बिल्कुल same to same do to do copy है लेकि इसके अंदर आप SIM card को easily लगा सकते हो बट अपनी जो T800 Ultra smartwatch है उसके अंदर आप SIM यानि की नहीं लगा सकते हो नहीं बिल्कुल भी कर सकते हो अप ठीक है इसके अंदर देख सकते हो यह एक Android watch है बिल्कुल यह देख सकते हो इसके अंदर आपको स सकते हो ठीक है इसमें option आपको मिलता है यह वोच का लिंक मैं आपको description में देदूंगा अगर आप इसको buy करना चाहते हो परचेस करना चाहते हो बट आपकी जो T800 Ultra smartwatch है उसके अंदर यह option आपको नहीं मिलता है यहां पर आपके पास है यह वाली watch है और जो मेरे पास है यह इसमें आपको option मिलता है अगर आप इसे purchase करना चाहते हो बाय करना चाहते हो तो link description में देख सकते हो अब इसके अंदर मैं आपको दिखा दे तो आपनी sim डाल दी है मैंने यहां देख सकते हो मेरी sim डल चुकी है यानि कि इसमें insert हो चुकी है अब यहां पर आपनी home screen पर चलत आए ठीक है एक बार इसको power off करना पड़ेगा तभी मेरी watch यहां पर जो इसम को लगएगी ठीक है थोड़ा सा वेट करते हैं लोग यहां पर थोड़ा सा वेट करेंगे जैसे तो देख सकते हो जैसे आप थोड़ा सा वेट करोगे ना एक बार अपनी जो है आप वोच को restart कर जोगे ना तो आपकी जो देख सकते हो यहां पर इसली बाई आपकी जो सिम है वो network easily connect कर लेगे और देख सकते हो आपकी sim easily चल जाए जो हमने sim इसमें insert की है यानि कि लगाई है देख सकते हो यहां पर आप लोगों को मैं network भी check out करा देता हूँ इस वाली वोच का link भी आपको description में देदूँगा अगर आप इसको buy करना चाते हो इसके अंदर आप YouTube, WhatsApp, Facebook, Games सब कुछ play store आपको इस वाली वोच के अंदर मिल जाते है आप easily इस वाली वोच को buy करके देखो भाई बहुत मज़ा इस वोच में आपको आएगा बट यह आपकी जो T800 Ultra Smart Watch है यह सिरिफ आपकी नाम की Android है नहीं इसके अंदर कोई भी SIM को लगा सकते हो नहीं आप इसे Android की तरह यूज कर सकते हो मेरे बाई मुझे यह वोच बहुत अच्छी लगी बट यह सबसे बेकार मुझे इसलिए लगी क्योंकि लोग यह बहुत जाद दोका किया है क कैमरे का भी option मिलता है सारी चीजे मिलते हैं बट कोई सा भी option वर्क नहीं करता बट यह वाली जो smart watch मैंने purchase कि है S8 Ultra इसमें आपको सारे future मिलते है सारे option मिलते है कैमरा A to Z जो Android में हर future मिलता है तो दोनों में difference है इसमें देखो यह कितना चोटा है यह कितनी बड़ी watch है तो आ जो जो जानकारी मैंने आपको दी वो कैसी लगी तो वीडियो में comment करके बता दे ना मेरे बाई कहने की बात यह है कि दोनों जो smart watch आप यूज कर रहे हो ना दोनों में बहुत साधा different है आपकी जो यहाँ पे T800 Ultra smart watch है उसके अंदर आपको जो SIM card का कहीं पर भी आपको option नहीं मिलता है बट जो आपकी S8 Ultra smart watch है इसके अंदर आपको SIM card का option मिलता है इसमें आप SIM card easily insert कर सकते हो लगा सकते हो तो इससे अच्छा मैं आपको यहीं बोलूँगा अगर आप लोग यहाँ पे अपनी T800 Ultra smart purchase कर रहे हो तो इसे छोड़ के आप यह वाली purchase करो जो कि fully Android है इसमें सा क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह से watch related competition की वीडियो से लाता रहता हूँ तो जिरू से चैनल को subscribe करे लेना कोई new watch आईगी तो उसके बारे मैं आपको information दे दूँगा तो चले गास मिलते नेक्स वीमें तब तक लिए टा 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 कुर्स पाए मेरे दूसे आपे